नमस्कार दोस्तों, मैं हूं श्रीश और स्वागत करता हूं आपका आज की इस वीडियो में। तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं महिंद्रा थार के बारे में। ये महिंद्रा थार जो है हर किसी का सपना होता है, हर किसी का शौक होता है, चाहे वो बच्चा हो चाहे बड़ा हो, हर किसी को जो है देख के इसके मन में एक लालच आ जाता है कि यार ये तो गाड़ी जो है अपने पास होनी चाहिए। पर आप इसको कब ओन कर सकते हैं? जब आपके पास कोई दूसरी सेकेंडरी कार हो, उसके बाद ही जो है आप इसको ओन कर सकते हैं। वरना अगर आप फैमिली मैन हैं तो ये आपके लिए बिल्कुल भी जो है एक तरीके से प्रॉब्लमेटिक गाड़ी हो सकती है, क्योंकि कंफर्ट की अगर बात करें ना तो इसके अंदर थोड़ा सा कंफर्ट जो है लैग होता है अट्ठारह लाख में। हालांकि अगर, क्योंकि ये गाड़ी कंफर्ट के लिए देखो बनी भी नहीं है, ये जो गाड़ी बनी है इसकी स्पेशलिटी ये है कि ये ऑफ रोड कैपेबल है। ये जो गाड़ी है आप इसको कितने ही रफ टेरेन में चलाओ, कितने ही जो है सैंड में चलाओ, मड में चलाओ, स्नो में चलाओ, कहीं भी चलाओ, ये गाड़ी बिल्कुल बुरा नहीं मानेगी और आराम से परफॉर्म करेगी। यहाँ पे आपको सी एट के टायर देखने को मिल जाते हैं जो कि ऑल टेरेन टायर यहाँ पे हैं। और इनके प्रोफाइल की बात करें तो दो सौ पैंतीस सत्तर आर सोलह इंच के जो है इसके अंदर अलॉय देखने को मिलते हैं। तो ये इसका जो है टायर साइज़ है। टायर की बात कर ले तो सी एट के हैं, कोई कॉस्ट कटिंग वगैरह कंपनी के रिगार्डिंग नहीं करी गई है, काफ़ी बढ़िया टायर है। यहाँ पे थार की बैजिंग मिल जाती है। ऑल ओवर आपको काफ़ी ज़्यादा जगह थार की बैजिंग मिल जाती है, राइट लेफ्ट फ्रंट रियर हर जगह जो है आपको थार की बैजिंग देखने को मिल जाएगी। यहाँ पे बढ़िया से डीआरएल और इंडिकेटर देखने को मिल जाएंगे। और अगर बात करें तो यहाँ पे जो है लाइट आपको देखने को मिल जाएगी हेलोजन, जिसके थ्रू की अगर बात करें तो जो है आपको अगर ऑफ रोडिंग वगैरह करते हो तो आपको डेफिनेटली जो है लाइट वगैरह चेंज कराने की ज़रूरत पड़ने वाली है। यहाँ पे महिंद्रा का जो बड़ी सारी फ्रंट के अंदर जो है बैजिंग देखने को मिल जाती है। ये जो सिल्वर फिनिश है बम्पर के ऊपर, रिसेंटली जो 2022 का जो इसके अंदर अपडेट आया इसके अंदर इसको हटा दिया गया और बम्पर जो है एकदम ब्लैक प्लेन कर दिया गया है। यहाँ पे आपको फॉग लैम्प की बैजिंग देखने को मिल जाती है। और यहाँ पे जो बोनट के ऊपर आपको साइड में लॉक देखने को मिल रहे हैं, ये सिर्फ जो है शो के लिए है, ये इसका कोई प्रैक्टिकल वैसे यूज़ है नहीं, क्योंकि जो अंदर बोनट है वो वैसे अंदर से ही खुलता है। तो ऐसा कुछ आपको इसके अंदर जो है साइड की लुक देखने को मिलती है। काफ़ी ज़्यादा बढ़िया ब्लैक क्लैडिंग ऑल ओवर आपको देखने को मिल जाती है, जो कि गाड़ी को बहुत ही ज़्यादा बढ़िया मस्कुलर लुक प्रोवाइड कराती है। हालांकि आपको जो है अगर डीजल का टैंक खोलना हो तो अभी भी जो है आप यहाँ पे बाहर से चाबी देकर ही जो है खुलवाना पड़ेगा। आफ्टर मार्केट आपके पास जो है देखने को मिल जाते हैं काफ़ी ज़्यादा सॉल्यूशंस इसके बटन वगैरह से, पर यहाँ पे आपको बढ़िया एंटीना देखने को मिल जाता है। एम हॉक की बैजिंग आपको यहाँ पे देखने को मिल जाती है। और गाड़ी के ऑल ओवर अगर लुक के बात कर लेना तो बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग, बहुत ही ज़्यादा एक तरीके से एक बम्पर की अगर इसके बात कर लेना तो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बम्पर इसके अंदर आपको देखने को मिल जाता है। अगर इसके बम्पर की कॉस्ट आप सुनेंगे ना तो आप हैरान हो जाएंगे, क्योंकि इतनी बढ़िया प्राइस के अंदर आपको इतना अफोर्डेबल चीज़ देखने को मिल रही है कि आप कितनी इस गाड़ी को चलाओ, कितना ही तोड़ो, आपके दिल में कभी ऐसे नहीं आएगा यार बहुत महंगा बम्पर, जैसे फॉर्चूनर वाले के मन में एक आ सकता है कि हाँ यार मेरा अगर बम्पर टूटा तो काफ़ी ज़्यादा नुकसान हो जाएगा। इसके अंदर आपको सोचने की ज़रूरत नहीं है भाई, बहुत Most affordable four by four आपको ये देखने को मिलती है, मतलब the cheapest four by four you can afford is the Mahindra Thar. And अगर रिलायबिलिटी की बात करें ना तो यहाँ पे बढ़िया रिलायबिलिटी मिलती है। अगर आप यहाँ पे इसके सेगमेंट के अंदर बात करो ना तो ये एकमात्र गाड़ी है इतनी बढ़िया जो है आपको यहाँ पे लाइट देखने को मिल जाती है। एकमात्र ही ऐसी गाड़ी है जो जिसका कोई मुकाबला नहीं है। रफ टफ इसको कैसे चलाओ, कितने पानी के अंदर जाओ, उसकी वाटर वेडिंग कैपेसिटी की अगर बात करें तो 650 फिफ्टी एम एम आपको यहाँ पे देखने को मिल जाती है। लेकिन उससे भी जो है बढ़िया और ज़्यादा अच्छी जो है इन्हेंस्ड आपको यहाँ पे जो है इसकी परफॉर्मेंस देखने को मिल जाती है। यहाँ पे दो सेंसर्स आपको देखने को मिल जाते हैं। साथ ही साथ अगर बूट की बात करें तो साइड के अंदर ही खुलता है। और अगर आपकी जो सॉफ्ट टॉप है अगर थार, तो यहाँ पर जो है आप शेड्स वगैरह रख सकते हैं निकालने के बाद। तो यहाँ पे जो है आपको सिर्फ ड्राइवर साइड के अंदर ही की का ऑप्शन देखने को मिलता है, यहाँ पर आपको कोई भी ऑप्शन नहीं देखने को मिलता। साथ ही साथ अगर बात करें तो यहाँ पे अगर मैटिंग की बात कर लेना तो मैटिंग भी इसके अंदर कोई नीचे कपड़ा वगैरह नहीं दिया गया है, तो एकदम प्लास्टिक की मैटिंग दी गई है कि अगर ये अच्छी तरह गंदी हो ना तो अच्छी तरह इसको आप साफ़ कर लो, कपड़े वगैरह का अंदर कोई भी रोल नहीं है। यहाँ पे भी थार की बैजिंग आपको देखने को मिल जाती है। यहाँ पे आपको जो है बढ़िया सा ओ आर वी एम देखने को मिल जाता है और बढ़िया सा जो है हैंडल देखने को मिल जाता है। यहाँ ए सी वेंट्स के ऊपर जो है आपको क्रोम फिनिश देखने को मिलेगा और साथ साथ पियानो फिनिश देखने को मिलता है। बढ़िया सा आपको यहाँ पे ग्लोव बॉक्स की अगर यहाँ पे बात करें तो एकदम आपको स्पेस यहाँ पे ना के बराबर देखने को मिलता है। स्पीकर की प्लेसिंग आपको यहाँ पे देखने को मिल जाती है। यहाँ कार से रिलेटेड जो है आपको यहाँ पे इन्फॉर्मेशन देखने को मिल जाएगी। बढ़िया सा यहाँ पे जो हैंडल है, हैंडल के साथ साथ अगर बात करें तो आपको बढ़िया से आपको डिस्प्ले दे रखी है, काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन जो है आपको शेयर करती है ये। यहाँ पे बटन वगैरह देखने को मिल जाते हैं। इसके साथ साथ अगर आपको जो चीज़ें ऑपरेट करनी हो यहाँ से आप डायरेक्टली कर सकते हैं। फिर यहाँ पे जो है आपको अलग सा ट्रीटमेंट दिया गया है जो कि काफ़ी ज़्यादा देखने में बढ़िया लगता है। वही सेम आपको एसी वेंट्स देखने को मिलते हैं जो आपको साइड में देखने को मिलते हैं। एसी की बात कर लें तो यहाँ पे आपको ऑटोमेटिक एसी ना मिलके मैनुअल एसी जो है देखने को मिलता है। कोई भी ग्लॉसी वगैरह लुक यहाँ पे एसी के अंदर नहीं दिया गया है। यहाँ ये जो बटन है ये आपको यहाँ पे प्रेस नहीं होते हैं, ये बस जो है थोड़ी बहुत जो है पर्टिकुलर चीज़ों के ऊपर जो है इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कराते हैं। फिर यहाँ पर आप अपना फ़ोन वगैरह रखते हैं और 12 वोल्ट का चार्जर आपको देखने को मिलता है। साथ ही साथ अगर बात करें तो यहाँ पे आपको यूएसबी केबल और जो है एक चार्जर जो है देखने को मिल जाता है। यहाँ पे जो है फोर बाई फोर का आपको नॉब देखने को मिल जाता है जो कि तभी एंगेज होता है जब आपकी गाड़ी न्यूट्रल हो, तभी जो है आप उसको एंगेज कर सकते हैं। गियर शिफ्टिंग की बात करें तो ज़्यादा जो है यहाँ पे लॉन्ग शिफ्ट है गियर के और जो कि थार के अंदर ऑब्वियसली होंगे भी। बाकी वाइब्रेशन जैसी कोई शिकायत यहाँ पे नहीं है। यहाँ पे आपको पावर विंडो के ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं, यहाँ पे हैंड ब्रेक देखने को मिल जाता है, साथ साथ दो कप होल्डर यहाँ पे आपको देखने को मिल जाते हैं जो कि क्रोम फिनिश के अंदर हैं। अगर रियर सीट की कंफर्ट की बात करें ना तो कंफर्टेबल तो देखो ये इतनी ज़्यादा आप कह नहीं सकते, पर हाँ इसके अंदर अगर आपको दो लोगों को बिठाना हो फ्रंट से ही जो इनका रास्ता है, यहाँ पे आपको स्पीकर वगैरह देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पे लाइट देखने को मिल जाती है जो कि वाइट एलईडी है, काफ़ी बढ़िया टच है। फिर प्लास्टिक आपको ऑल ओवर देखने को मिलता है। यहाँ पे सीट आपको जो है लेदर और फैब्रिक कंबाइंड देखने को मिलेगी। हालांकि जो है आपके पास डेफिनेटली ऑप्शंस रहेंगे सीट कवर लगाने के। फिर उसके बाद में कंफर्टेबल है सीट, ऐसा कुछ ज़्यादा आपको यहाँ पे प्रॉब्लमेटिक सिचुएशन नहीं होगी।
फिर यहाँ पे बात कर ले तो कांच एक तरीके से आप एरोडायनामिक की अगर इसके अंदर बात करें तो जब आप गाड़ी 80 किलोमीटर पर आवर से ऊपर चलाएंगे तो आपको डेफिनेटली यहाँ पे जो है विंड नॉइज़ आने वाली है, क्योंकि जिस तरीके का इसका स्ट्रक्चर है, ये जो गाड़ी है सिर्फ ऑफ रोडिंग के लिए बनी हुई है, तो ज़्यादा इसके अंदर भगाने वगैरह की उम्मीद आप नहीं करिए, जो बढ़िया होगा। फिर यहाँ पे स्टीयरिंग आपको बढ़िया सा देखने को मिल जाता है, जो कि आपको टी वगैरह में भी देखने को मिल जाता है। यहाँ पे कंट्रोल आपको स्टीयरिंग पे देखने को मिल जाते हैं। साथ ही साथ अगर बात करें तो लाइट और वाइपर के कंट्रोल भी आपको वहीं पे देखने को मिल जाते हैं। फिर साइड की अगर बात करें, बाकी यहाँ पे जो थार की बैजिंग है लाइटों के अंदर भी वो आपको बताती है कि ये थार है। और ये फोर बाई फोर का जो आपको लोगो देखने को मिलता है, इससे आपको ये पता लगता है कि ये जो गाड़ी है फोर बाई फोर है, ऑफ रोड कैपेबल है। आप उसको कहीं भी ले जाइए आराम से, बेफिक्र ये गाड़ी वहाँ से निकल के आ जाएगी। फिर अगर बात कर लें यहाँ पे थार की, यहाँ पे आपको वापस से बैजिंग देखने को मिल जाती है। साथ साथ अगर बात करें तो यहाँ पे आपको जो है इनके ओ आर वी एम से रिलेटेड कंट्रोल्स देखने को मिल जाएंगे। हैंडल आपको ऐसा देखने को मिल जाएगा, पूरा प्लास्टिक है यहाँ पे, कुछ भी ऐसा आपको कपड़े का नहीं देखने को मिलेगा। पूरा एकदम रिजिड गाड़ी बनाई गई है एकदम। आप यहाँ पे जो है चाबी से आपको स्टार्ट करनी पड़ेगी, पुश बटन स्टार्ट वगैरह नहीं है। फिर यहाँ पे कंट्रोल्स वगैरह देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पे आपको ट्रैक्शन कंट्रोल, ऑटो होल्ड वगैरह का ऐसे कई काफ़ी सारे features आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे।
ये आपको जो है डीजल और पेट्रोल दोनों में प्रोवाइड हो जाएगी। कि डीजल की बात कर ले तो।
130 हॉर्स पावर यहाँ पे डीजल के अंदर देखने को मिलेगी, साथ साथ 300 न्यूटन मीटर का टॉर्क देखने को मिलेगा। फिर अगर बात करें पेट्रोल के बारे में, 150 हॉर्स पावर जो है आपको यहाँ पे पेट्रोल के अंदर देखने को मिलेगा और 300 न्यूटन मीटर का यहाँ पे आपको टॉर्क भी देखने को मिलेगा। जो है अगर प्रेफरेबल बात करें तो यहाँ पे जो है आपको डेफिनेटली डीजल के अंदर ही जाना चाहिए, क्योंकि पेट्रोल के अंदर अगर बात करें तो बहुत ही ज़्यादा कम इसका माइलेज देखने को मिलेगा, लगभग सात या आठ का आप एक्सपेक्ट कर सकते हो। और ऑटोमेटिक के अंदर तो पाँच से छः के से ज़्यादा आप बिल्कुल भी एक्सपेक्ट मत करिए किसी भी हालत में। अगर रियर सीट की स्पेस की बात कर ले तो यहाँ पे आपको ठीक ठाक स्पेस तो प्रोवाइड हो जाता है, पर दो जने यहाँ पे कंफर्टेबली बैठ सकते हैं, वो भी अगर यंग है तो ही बैठ सकते हैं। उससे ज़्यादा अगर आप एजेड बिठाएंगे तो डेफिनेटली यहाँ पे उनको प्रॉब्लम होने वाली है। तेरह साढ़े तेरह लाख रुपए से इसकी स्टार्टिंग हो जाती है और आपको जो ये अट्ठारह साढ़े अट्ठारह उन्नीस लाख रुपए तक देखने को मिलती है। इस रेट के अंदर जो है अब आपको महिंद्रा Scorpio-N भी देखने को मिलने लग गई है। तो ज़रूर से जो है आप बताइए कि आप महिंद्रा थार लेना पसंद करेंगे अट्ठारह लाख रुपए में या फिर जो है आप महिंद्रा Scorpio-N की तरफ जाएंगे। तो इस वीडियो में इतना ही था। वीडियो पसंद आए तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिए। धन्यवाद।